बिहार सरकार सूबे के सरकारी कर्मचारियों को आज बड़ी खुशखबरी देने जा रही है। कैबिनेट की बैठक है और डीए पर चार फीसदी की बढ़ोतरी पर मुहर लगने वाली है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। खबर बड़ी है क्योंकि डीए बढ़ने जा रहा है। सरकारी कर्मचारियों का चार फीसदी डीए बढ़ेगा और इस पर संभवतः आज मुहर लग जाएगी। कैबिनेट की बैठक है और कैबिनेट की बैठक की अधिसूचना जारी की गई है। बैठक शाम में होगी, हालांकि उसके पहले कैबिनेट एक्सपेंशन की बात सामने आ रही है। हालांकि इस पर अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ है, लेकिन कैबिनेट की बैठक होगी और कैबिनेट की बैठक में चार फीसदी डीए बढ़ोतरी पर मुहर लगेगी, ये संभावना है। तो ऐसे में सरकारी कर्मचारियों की बल्ले बल्ले है। आखिर डीए है क्या और डीए बढ़ने से कैसे वेतन बढ़ जाता है? सीधे सीधे अगर कहें तो सैलरी में इजाफा हो जाता है, तो सरकारी कर्मचारियों की बल्ले बल्ले हो जाती है। चार फीसदी डीए बढ़ने जा रहा है, इस पर सरकार मुहर लगाएगी। तो ऐसी स्थिति में आपको बताएं कि डीए होता क्या है, आखिर डीए बढ़ने से किस तरह से सैलरी बढ़ जाती है और इसका लाभ सीधे सीधे सरकारी कर्मियों को मिल जाता है, मिलता है। तो ऐसे में हम आपको बताएं कि डीए होता है, डीए को अंग्रेजी में डियरनेस अलाउंस कहते हैं। हिंदी में कई बार लोग इसे महंगाई भत्ता भी बताते हैं। महंगाई भत्ते के अगर पूरे गणित को आसान आसानी से अगर आपको समझना है तो बताएं कि असल में महंगाई की दर जितनी ज़्यादा होती है, आपके रुपये की वैल्यू उतनी गिर जाती है। यानी कि अगर आपकी सैलरी बढ़ने की स्पीड महंगाई दर से मैच नहीं करती है या यूं कहें कि कम रहती है, तो साफ मतलब है कि आपकी कमाई कम होती जा रही है। कमाई के कमाई महंगाई बढ़ रही है और कमाई कम होती जा रही है अगर उसके रेशियो में डीए ना बढ़े तो। अब हम आपको बताएं कि जो सीधे सीधे राहत का नाम ही है महंगाई भत्ता, अंग्रेजी में बोले तो डीए का बढ़ना। साल में दो बार डीए बढ़ाया जाता है। ऑल इंडिया सीपीआई डेटा यानी एआईसीपीआई इंडेक्स की दरों को ध्यान में रखकर ही इस पर कोई फैसला लिया जाता है। डीए बढ़ोतरी के बाद केंद्रीय कर्मचारी को मिलने वाली की सैलरी में अगर इजाफे की बात करें, एक उदाहरण के तौर पर अगर हम बात कर रहे हैं कि अगर किसी केंद्रीय कर्मचारी को अठारह हजार रुपये बेसिक पे मिलता है तो कर्मचारी का महंगाई भत्ता फिलहाल अगर माने तो बयालीस फीसदी के हिसाब से सात हजार पाँच सौ साठ रुपये होता है। और अगर इसमें चार फीसदी बढ़ोतरी कर दे और छियालीस फीसदी हो जाए तो उस पर गणना करेंगे तो ये जो भत्ता है, जो डीए है, और ये पैसा बढ़कर आठ हजार दो सौ अस्सी रुपये हो जाता है। यानी उसके हाथ में आने वाले वेतन में सीधे सीधे सात सौ बीस रुपये की बढ़ोतरी हो जाती है। तो इस तरह से महंगाई भत्ता यानी डीए देकर वेतन बढ़ जाता है सरकारी कर्मियों का। तो आज खुशखबरी का दिन है। बिहार में डीए पर जो चार फीसदी बढ़ोतरी की का ऐलान आज सरकार की तरफ से किया जाएगा, कैबिनेट में इस पर मुहर लग जाएगी। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।